नमस्कार दोस्तों, BYJU'S exam prep IAS Hindi में आप सभी का स्वागत है। आज हम आपके सामने 27 दिसंबर 2022 के समाचार विश्लेषण प्रस्तुत कर रहे हैं, जिसमें द हिंदू समाचार पत्र से संबंधित प्रमुख आलेखों की हम समीक्षा करेंगे। साथ साथ उनसे संबंधित जो भी मुख्य परीक्षा के संभावित प्रश्न होंगे उनकी उत्तर संरचना की भी हम चर्चा करेंगे। आज के सत्र को हम प्रारंभ करते हैं। आज के पहले समाचार को हम देखते हैं, a dismissed review petition and egregious error. यहाँ पर प्रमुख रूप से अगर हम देखें, बिल्किस बानो का जो मामला है उसके संदर्भ में सुप्रीम कोर्ट का जो निर्णय है वहां पर अगर हम देखें जो अलग अलग पक्ष है उनकी यहाँ पर चर्चा की गई है। आलेख प्रश्न संख्या आठ पर है और सामान्य अध्ययन के द्वितीय प्रश्न पत्र में राज्य व्यवस्था से आप इसे जोड़ सकते हैं। यहाँ पर प्रमुख रूप से अगर हम समीक्षा याचिका की बात करें तो यह बिल्किस बानो के द्वारा दायर की गई थी। बिल्किस बानो के संदर्भ में आप ध्यान रखें, 2002 में गैंगरेप और मास मर्डर का एक जो केस था उसमें प्रमुख रूप से अकेले वो जीवित बची थी। तो उनके द्वारा एक तरह से मई 2022 में सुप्रीम कोर्ट का जो निर्णय आया था उसकी पुनः समीक्षा करने के संदर्भ में याचिका दायर की गई थी। सुप्रीम कोर्ट ने इस याचिका को खारिज किया कि जो मई 2022 का निर्णय था उसमें कोई परिवर्तन नहीं होगा। तो यहाँ पर मई 2022 में जो निर्णय रहा उसी के अलग अलग जो पक्ष हैं उनकी हम यहाँ पर चर्चा करेंगे। यहाँ पर मामला प्रमुख रूप से ये है कि 2002 में जो सामूहिक बलात्कार और सामूहिक हत्या का मामला था, जिसमें पीड़िता अगर हम बिल्किस बानो की बात करें तो वो अकेले जीवित थी, तो उनके द्वारा सर्वोच्च न्यायालय में मई 2022 का जो फैसला था उसको एक तरह से समीक्षा करने की एक अपील की गई थी। 2002 के इस अपराध में जो दोषी थे उनके द्वारा जो एक तरह से रिट याचिका दायर की गई थी सुप्रीम कोर्ट में, उसको सुप्रीम कोर्ट ने अनुमति दी और 13 मई 2022 का ये जो निर्णय था उस निर्णय में गुजरात उच्च न्यायालय का एक आदेश रद्द किया गया। उस आदेश में गुजरात उच्च न्यायालय ने यह कहा था कि जो भी यहाँ पर सजा प्राप्त करने वाले कैदी हैं उनने जो राहत मांगी है, यानी समय से पहले रिहाई की जो बात की है, उसको एक तरह से यहाँ पर रद्द किया गया। तो गुजरात उच्च न्यायालय का ये जो निर्णय था उसको सुप्रीम कोर्ट ने रद्द किया और गुजरात सरकार को एक तरह से आदेश दिया कि अगर हम 9 जुलाई उन्नीस सौ बानवे के एक तरह से अलग अलग जो सिद्धांत हैं उनको देखें, उसके अनुसार जो भी एक तरह से छूट और समय से पहले रिहाई की जो स्थिति है उस पर गुजरात सरकार विचार करे। आप ध्यान रखें, गुजरात में अगर हम देखें तो वर्तमान में 2014 की एक नीति लागू है जिसके अनुसार अगर कोई व्यक्ति गैंगरेप और हत्या में दोनों में साथ साथ दोषी है तो उसको समय से पहले रिहा नहीं किया जा सकता है। लेकिन अगर हम बात करते हैं 9 जुलाई उन्नीस सौ बानवे की नीति और इस नीति के अनुसार देखें तो ऐसी कोई रोक नहीं थी। सुप्रीम कोर्ट का यह कहना है कि अगर हम उन्नीस सौ बानवे के कानून के अनुसार देखें तो गुजरात में समय से पहले रिहाई की जो स्थिति है वो गैंगरेप और हत्या का भी अगर दोषी है तो उनको एक तरह से अनुमति है, वो उसके लिए अपील कर सकते हैं और उनको समय से पहले रिहा किया जा सकता है। लेकिन 2014 के नियम में ऐसा नहीं है। तो उन्नीस सौ बानवे का नियम क्यों लागू होगा? तो सुप्रीम कोर्ट का कहना है कि जब आपराधिक प्रक्रिया शुरू हुई है, यानी 2002 के बाद के समय में अगर हम देखें तो उन्नीस सौ बानवे का नियम लागू था, 2014 का नियम बाद में आया है। यहाँ पर आलेख में समीक्षा की गई है कि जो ये निर्णय है उसमें किस तरह से स्थितियां एक तरह से सही नहीं है।
जैसे अगर हम पहला यहाँ पर मामला देखें तो पहला मामला यह है कि अगर हम मई 2022 की बात करें, जो भी एक तरह से इस घटना में दोषी थे उनके द्वारा एक तरह से रिट याचिका दायर की गई थी। और ये जो रिट याचिका थी उसी के आधार पर अगर हम देखें तो सुप्रीम कोर्ट के द्वारा गुजरात हाई कोर्ट का एक तरह से जो निर्णय है उसको एक तरह से यहाँ पर बदला गया। यहाँ पर आप दो निर्णय देखें, पहला नरेश श्रीधर मिर्जाकर 1966 का, जहाँ पर नौ न्यायाधीशों की संविधान पीठ का निर्णय है, और दूसरा त्रिवेणी बेन का निर्णय 1989 का, जहां पर पांच न्यायाधीशों की संविधान पीठ ने एक निर्णय दिया था। और ये निर्णय अगर हम देखें तो बाध्यकारी एक तरह से निर्णय था क्योंकि संविधान पीठ की तरफ से आया था। और इन दोनों निर्णय में कहा गया था कि अनुच्छेद 32 के तहत कोई भी रिट याचिका है वो किसी अदालत के फैसले को एक तरह से चुनौती नहीं दे सकती है। यहाँ पर जो रिट याचिका मई 2022 में दायर की गई थी, जो लोग दोषी थे और जो समय से पहले रिहाई चाहते थे, तो यहाँ पर आप देखें कोर्ट के निर्णय के खिलाफ था, क्योंकि अगर हम मुंबई हाई कोर्ट के एक डिवीजन बेंच की बात करें, उन्होंने 2017 में इन लोगों को दोषी ठहराया था, जिसे सुप्रीम कोर्ट ने भी आगे चलकर एक तरह से सिद्ध किया था। इस आधार पर अगर हम देखें तो अनुच्छेद 32 के तहत जो रिट याचिका है वो किसी भी एक तरह से अदालत, अगर हम हाई कोर्ट की बात करें जो एक संवैधानिक रूप में स्थापित अदालत है, उसके निर्णय को चुनौती नहीं दे सकता है। पहले अगर बिंदु में ही हम देखें तो सुप्रीम कोर्ट के पुराने जो निर्णय है उसका एक तरह से यहाँ पर पालन नहीं हुआ है। इसी के साथ साथ अगर हम देखें तो न्यायालय ने यूनियन ऑफ इंडिया बनाम बी श्रीहरन का 2015 का जो निर्णय है उसमें यह कहा कि जो भी एक तरह से अपराध एक राज्य में अगर हुआ है लेकिन ट्रायल और सजा राज्य बी में पारित की गई है, तो एक तरह से बी राज्य है उसको एक तरह से सरकार माना जाएगा। यानी दोषी को समय से पहले रिहा करना है या नहीं करना है वो निर्णय राज्य बी के द्वारा लिया जाएगा। और अगर हम बिल्किस बानो का मामला देखें तो अपराध एक तरह से गुजरात राज्य में हुआ है, लेकिन जब हम बात करते हैं कि जो ट्रायल है और अंतिम रूप में जो निर्णय है, जो सजा दी गई है, वो एक तरह से बॉम्बे हाई कोर्ट की डिवीजन बेंच ने, यानी ये एक तरह से हुआ है महाराष्ट्र में। तो अगर हम इस निर्णय को भी आधार बनाकर देखते हैं 2015 का, तो महाराष्ट्र एक तरह से निर्णय कर सकता है कि जो भी एक तरह से दोषी हैं उनको समय से पहले रिहा करना है या नहीं करना है। तो 2015 का ये जो निर्णय है ये भी कहीं ना कहीं सुप्रीम कोर्ट के निर्णय में एक तरह से सही रूप में स्वीकार्य नहीं दिखता है। 2015 का जो अभी हमने उदाहरण देखा उसके पहले आप देखें 1976 में भी सुप्रीम कोर्ट ऐसा निर्णय दे चुका है मध्य प्रदेश बनाम रतन सिंह के मामले में, और ये कहा गया था कि किसी भी राज्य में जहां पर आरोपी को दोषी ठहराया गया है उसी के पास उसको छूट देने की एक तरह से शक्ति होती है। इसी आदेश में न्यायालय ने स्पष्ट किया था कि दंड प्रक्रिया संहिता की धारा 401 की उपधारा 1 और उपधारा 2 में अगर हम देखें तो जब हम उपयुक्त सरकार की बात करते हैं तो वो सरकार होगी जहां पर एक तरह से अभियुक्त को दोषी ठहराया गया है। 1976 के निर्णय में न्यायालय ने यह भी कहा कि अगर हम नई दंड प्रक्रिया संहिता 1973 की धारा 432, सात की बात करें तो उसमें भी एक तरह से स्पष्ट कहा गया है कि जो उपयुक्त सरकार है वो वो होगी जहां पर किसी व्यक्ति को अभियुक्त एक तरह से ठहराया गया है। तो इस रूप में महाराष्ट्र यहाँ पर एक तरह से निर्णय लेने का अधिकार रखता है, न कि गुजरात राज्य। ये स्थिति 1976 के निर्णय में स्पष्ट की गई थी और आगे चलकर 1976 के साथ साथ 1982, 2004 और 2016 में इसमें आप देखें दो बार संविधान पीठ के निर्णय हैं जो एक तरह से इन्हीं तथ्यों को दोहराते हैं। यानी जिस राज्य में अभियुक्त को दोषी ठहराया गया है, ट्रायल हुआ है, उसी राज्य के द्वारा निर्णय लिया जाएगा कि दोषी को किसी तरह की छूट मिलनी चाहिए कि नहीं मिलनी चाहिए। इस आधार पर अगर हम देखें तो मई 2022 का जो निर्णय है उस पर कहीं ना कहीं विवाद की स्थितियां बनती हैं। आलेख में प्रमुख रूप से समीक्षा करके यही निष्कर्ष निकाला गया है कि सुप्रीम कोर्ट के पुराने जो निर्णय हैं उनके आधार पर एक तरह से भविष्य के निर्णय कहीं ना कहीं होने चाहिए, क्योंकि जो भी इस तरह के निर्णय होते हैं वो आने वाले निर्णयों को एक तरह से आधार देते हैं। और इस रूप में जो एक तरह से निर्णय लिया गया है बिल्किस बानो के मामले में, वहां पर कहीं ना कहीं पुराने जो निर्णय है सुप्रीम कोर्ट के उनको एक तरह से ज्यादा ध्यान में नहीं रखा गया है। तो ये एक तरह से आलेख में समीक्षा करके प्रमुख निष्कर्ष निकलता है। तो जो भी एक तरह से निर्णय है सुप्रीम कोर्ट का, आगे हो सकता है कि सुप्रीम कोर्ट के द्वारा स्वयं इसके संदर्भ में किसी तरह की समीक्षा की जाए। आज के दूसरे हम आलेख को देखते हैं, Prachanda sworn as Nepal PM faces tough task of running alliance. यह आलेख प्रश्न संख्या 15 पर है और सामान्य अध्ययन के द्वितीय प्रश्न पत्र में आप इसको अंतर्राष्ट्रीय संबंध से जोड़ सकते हैं। वर्तमान में जो नेपाल के नए प्रधानमंत्री बने हैं पुष्प कुमार दहाल या प्रचंड जिनका प्रसिद्ध नाम है, तो यहाँ पर आप देखें प्रचंड के द्वारा प्रमुख रूप से जो भी चुनाव से पहले एक तरह से जो अलायंस है, गठबंधन है, वो किया गया था नेपाली कांग्रेस के साथ, यानी शेर बहादुर देउबा के साथ। वर्तमान में उनके द्वारा जो एक तरह से सरकार बनाई गई है वहां पर अगर हम देखें तो स्थितियां बिल्कुल बदल गई हैं। उन्होंने अपने एक तरह से विरोधी अगर हम कहें यानी केपी शर्मा ओली, उनके साथ मिलकर यह सरकार बनाई है और उनकी जो पार्टी है उसको काफी कम सीटें हैं, उसके बाद भी एक तरह से प्रधानमंत्री का पद उनको मिला है। अगर हम प्रचंड और शेर बहादुर देउबा की बात करें तो दोनों का जो अलायंस है वो टूटा इसीलिए क्योंकि देउबा की जो पार्टी है उसको ज्यादा सीटें मिली हैं प्रचंड की तुलना में, और प्रचंड एक तरह से प्रधानमंत्री पद की मांग कर रहे थे और वो एक तरह से शेर बहादुर देउबा ने कहीं ना कहीं ठुकरा दी मांग। और इसी का परिणाम ये कि प्रचंड दूसरे एक तरह से यानी विरोधी कैंप में चले गए और वहां पर एक तरह से उन्होंने गठबंधन बनाया और ये सरकार अपनी स्थापित की। तो वर्तमान में आप कह सकते हैं कि नेपाल में जो सरकार बनी है वो अस्थिर रूप में कहीं ना कहीं दिखाई देती है, क्योंकि जो गठबंधन है वो चुनाव के पहले नहीं था, ये चुनाव के निर्णय के बाद अस्तित्व में आया है। केवल शेर बहादुर देउबा सरकार में ना आ पाए, ये एक तरह से प्रयास किया गया है। और इसी रूप में प्रचंड और साथ साथ अगर हम केपी शर्मा ओली की बात करें तो वो एक हुए हैं। तो यहाँ पर हम अलग अलग पक्ष देखेंगे कि ये जो यहाँ पर सत्ता स्थापित हुई है इसमें समस्याएं क्या हैं, भारत के लिए पक्ष क्या है, वो हमारे लिए ज्यादा एक तरह से चर्चा का प्रमुख आधार है। तो यहाँ पर हम जो चर्चा कर रहे हैं तो हम दो आलेख यहाँ पर ले रहे हैं, एक प्रश्न संख्या 15 पर और दूसरा प्रश्न संख्या 8 पर है।
तो प्रचंड की जो वापसी है, तो आप देखें कि राजशाही नेपाल में जब से समाप्त हुई है, उसमें लगभग आप देखें चौदह वर्ष का शासन एक तरह से नेपाल में प्रमुख रूप में गणतंत्र के रूप में हो चुका है। यानी अगर हम 2008 के बाद देखें, जब संवैधानिक रूप में यहाँ पर सबसे पहले एक तरह से चुनाव हुए हैं, राजशाही के बाद नेपाल में अगर हम 14 वर्ष के लोकतांत्रिक व्यवस्था को देखें तो प्रचंड का यह तीसरा कार्यकाल है। उसके पहले वो 2016 से 17 के बीच में और 2008 से 2009 के बीच में प्रधानमंत्री रह चुके हैं। और जैसा हमने चर्चा किया कि प्रचंड का पूर्व प्रधानमंत्री शेर बहादुर देउवा के साथ चुनाव पूर्व गठबंधन था। 20 नवंबर को जो परिणाम आए उसमें अगर हम देखें तो नेपाली कांग्रेस के जो प्रमुख नेता हैं शेर बहादुर देउवा और साथ साथ अगर हम बात करते हैं कम्युनिस्ट नेता प्रचंड, तो इनके द्वारा जो पांच दलों का गठबंधन बनाया गया था इसको एक तरह से बहुमत मिला, जिसमें सबसे ज्यादा सीटें अगर हम देखें तो नेपाली कांग्रेस को मिली है, यानी शेर बहादुर देउवा की पार्टी को। लेकिन जैसा हमने बात करी कि देउवा ने प्रधानमंत्री की कुर्सी प्रचंड को देने से मना कर दिया और यही एक तरह से कारण था कि प्रचंड एक तरह से विरोधी खेमे में गए और उन्होंने अपनी सरकार स्थापित करी। तो यहाँ पर आप देखें सात दलों की सरकार स्थापित की गई है, जिसमें अगर हम दो प्रमुख दलों की बात करें तो ये दो कम्युनिस्ट पार्टियां हैं, जिसमें अगर हम प्रचंड की पार्टी की बात करें communist party of Maoist centre, दूसरी अगर हम केपी शर्मा ओली की नेपाल कम्युनिस्ट पार्टी की बात करें एकीकृत मार्क्सवादी लेनिनवादी यानी यूनिफाइड मार्क्सिस्ट लेनिनिस्ट यानी यूएमएल। तो ये आपका एक तरह से माओइस्ट सेंटर एमसी है और ये आपका यूएमएल। तो कम्युनिस्ट पार्टी के जो दो धड़े हैं वो एक तरह से ओली और प्रचंड के बीच में जो आपस में कह सकते हैं संबंध खराब हुए थे उसी का परिणाम था। और इसके बाद आप देखिए कुछ छोटी पार्टियां हैं, राष्ट्रीय स्वतंत्र पार्टी, नागरिक उन्मुक्त पार्टी, जनमत पार्टी और जनता समाजवादी पार्टी। इसमें सबसे ज्यादा कह सकते हैं कि जो आश्चर्यजनक स्थिति थी वो सातवीं पार्टी की थी, यानी जो राजशाही का समर्थन करते थे, यानी लोकतांत्रिक व्यवस्था से पहले वहां पर जो राजशाही एक तरह से थी उसका ये पार्टी समर्थन करती है, राष्ट्रीय प्रजातंत्र पार्टी। और आप देखें कम्युनिस्ट पार्टी एक तरह से नेपाल में अस्तित्व में क्यों आई, क्योंकि लंबे समय तक कम्युनिस्ट पार्टी की तरफ से ही नेपाल में गृहयुद्ध चलाया गया, जिसका प्रमुख रूप से लक्ष्य था कि राजशाही की समाप्ति की जाए। और इसी का एक तरह से बड़ा आधार लेकर उन्होंने नेपाल में अपनी जो पॉपुलैरिटी है वो बढ़ाई। और आज आप देखें सत्ता स्थापित करने के लिए कम्युनिस्ट पार्टी के जो दोनों भाग हैं वो एक तरह से ऐसी पार्टी के साथ में गठबंधन कर रहे हैं जो राजशाही का समर्थन करते हैं। और इसी आधार पर आप देखें जो कम्युनिस्ट पार्टी का ये जो गठबंधन बना है सात पार्टियों का, इसका विरोध हो रहा है कि यहाँ पर काफी विरोधाभास है और यही सरकार के लिए सबसे बड़ी कह सकते हैं समस्या की स्थिति बन रही है। अगर हम प्रधानमंत्री पुष्प कुमार दाहाल प्रचंड की बात करें तो उनके समक्ष चुनौतियां इसी रूप में हैं जो इस गठबंधन के साथ जुड़ी हुई हैं। सात पार्टियों का गठबंधन जो उनको सरकार में ला रहा है उसको स्थापित रख पाना उतना आसान नहीं है। इसी के साथ साथ आप देखें भारत चीन का जो प्रभाव है वो यहाँ पर एक तरह से सबसे बड़ी समस्या रहेगी, क्योंकि अगर हम प्रचंड की बात करें या अगर हम केपी शर्मा ओली की बात करें तो ये चीन के ज़्यादा करीब माने जाते हैं। लेकिन अगर हम बात करते हैं शेर बहादुर देउबा की तो उन्हें भारत का ज़्यादा करीबी माना जाता है। हम प्रचंड की बात करें तो वो भी एक तरह से भारत से संबंधों को सुधारने के लिए काम जरूर कर रहे हैं, लेकिन अगर हम चीन का प्रभाव यहाँ पर देखें तो कम्युनिस्ट पार्टी के दो धड़े अगर सत्ता में आते हैं तो चीन की स्थिति मजबूत होती है। तो ऐसी स्थिति में प्रचंड को भारत और चीन के बीच में जो सामंजस्य है नेपाल के साथ संबंधों को लेकर, वो बनाने में कहीं ना कहीं समस्या आ सकती है। यहाँ पर आप ध्यान रखें, चीन की तरफ से भी पूरा एक प्रयास किया गया कि कम्युनिस्ट एक तरह से जो अलग अलग धड़े हैं वो इकट्ठे हों और उस आधार पर कहीं ना कहीं ये सरकार स्थापित हो। तो केपी शर्मा ओली और प्रचंड अगर साथ आए हैं तो चीन की इसमें एक बड़ी भूमिका रही है। भारत की तरफ से मानना यह था कि नेपाली कांग्रेस यानी शेर बहादुर देउबा की पार्टी को सबसे ज्यादा सीटें मिली हैं, तो सामान्य तौर पर उनका जो गठबंधन है जो प्रचंड के साथ में वो सत्ता में आएगा, लेकिन स्थितियां बदली हैं। तो ऐसी स्थिति में प्रचंड के लिए जो चुनौतियां हैं वो बढ़ जाती हैं। इसी के साथ साथ देखें, शेर बहादुर देउबा के कार्यकाल में ही अमेरिका के द्वारा जो आधारभूत ढांचा है नेपाल में, उसे मजबूत करने के लिए 500 मिलियन डॉलर की एक सहायता दी गई है और इसे मिलेनियम चैलेंज कॉरपोरेशन फंड कहा जाता है। तो ये जो एक तरह से लिया गया है फंड, ये कहीं ना कहीं आने वाली सरकार के लिए एक चुनौती है, क्योंकि अमेरिका के साथ संबंधों को कोई भी पार्टी खराब करने की स्थिति में नहीं जाना चाहती है। लेकिन जिस तरह से अमेरिका देउबा के कार्यकाल में तेजी से आगे बढ़ रहा था, ये भारत के लिए भी थोड़ी सी स्थिति अच्छी थी, क्योंकि चीन को अगर हम यहाँ पर कमजोर करना चाहते हैं तो अमेरिका की इस तरह की जो भागीदारी है वो नेपाल में भारत की स्थिति को थोड़ा मजबूत करेगी। लेकिन प्रचंड के सत्ता में आने के बाद यह जो फंड है इसको लेकर स्थितियां क्या रहती हैं, क्योंकि चीन का प्रभाव वर्तमान जो सत्ता है उस पर कहीं ना कहीं बढ़ेगा। तो उस रूप में इस फंड का उपयोग होता है या नहीं होता है, अमेरिका अपने प्रभाव को आगे बढ़ा पाता है कि नहीं बढ़ा पाता है, उस पर काफी हद तक एक तरह से स्थितियां निर्भर करेंगी। और इसके लिए प्रचंड किस तरह की नीति अपनाते हैं, क्योंकि सीटें उनकी पार्टी के पास बहुत ज्यादा नहीं है। कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ नेपाल के अगर हम यूएमएल ग्रुप की बात करें, यानी केपी शर्मा ओली की पार्टी, उनका जिस तरह से यहाँ पर दबाव रहेगा, कहीं ना कहीं ऐसे कोई भी निर्णय जिससे भारत को लाभ हो या कह सकते हैं चीन का विरोध हो, वो निर्णय नहीं हो पाएंगे। और यही एक तरह से प्रचंड के सामने सबसे बड़ी समस्या होगी, क्योंकि अगर हम केपी शर्मा ओली और प्रचंड की तुलना करके देखें तो तुलनात्मक रूप में प्रचंड भारत के ज़्यादा करीब माने जाते हैं। तो उस रूप में स्थितियां उनके प्रधानमंत्री बनने से भारत के लिए उतनी खराब नहीं है जितना केपी शर्मा ओली के प्रधानमंत्री बनने से हो सकती थी। और अगर हम भारत के पक्ष की बात करें तो भारत भी यहाँ पर एक तरह से चिंता की स्थिति में है, कारण कम्युनिस्ट सरकार की वापसी हुई है। और आप देखें कि पिछला जो कार्यकाल था 2018 से 21 के बीच में केपी शर्मा ओली का, उनके द्वारा एक तरह से जिस तरह से चीन का समर्थन किया गया और भारत के साथ संबंध काफी निचले स्तर पर गए थे, वो एक तरह से हम जानते हैं। 2018 से 2021 के बीच में अगर हम देखें तो केपी शर्मा ओली के प्रधानमंत्री रहते हुए ही काला पानी के संदर्भ में नेपाल में एक आधिकारिक मैप जारी किया गया, जिसमें अगर हम देखें तो काला पानी के क्षेत्र को उन्होंने नेपाल में दिखाया और ये भारत से संबंधों को निचले स्तर पर ले जाने के लिए काफी हद तक उत्तरदायी माना जाता है।
तो भारत को एक तरह से ये चिंता है कि ये जो स्थिति 2018 से 21 के बीच में थी, कहीं ये स्थितियां दोबारा आगे ना बढ़ें, क्योंकि 2021 के बाद जब से शेर बहादुर देउबा प्रधानमंत्री थे, कहीं ना कहीं स्थितियां भारत के पक्ष में जा रही थी। और उसी का कह सकते हैं एक बड़ा प्रभाव था कि अमेरिका की तरफ से अवसंरचना के निर्माण के लिए जो फंड है वो एक तरह से पहुंच रहा था, तो अमेरिका का प्रभाव भी एक तरह से नेपाल में बढ़ रहा था, जो भारत के लिए बेहतर स्थिति थी। साथ साथ अगर हम देखें तो अगर हम पश्चिम सेती जल विद्युत परियोजना की बात करें, जो एक तरह से नेपाल के पश्चिमी भाग में स्थित है, उस परियोजना का जो कॉन्ट्रैक्ट है वो देउबा सरकार ने भारत को दिया था। अब यहाँ पर स्थितियां हो सकता है बदल जाएं, क्योंकि अगर सत्ता परिवर्तन हो रहा है, कम्युनिस्ट एक तरह से प्रभाव में ज्यादा आ रहे हैं, तो चीन की स्थिति यहाँ पर मजबूत हो सकती है और पश्चिम सेती जल विद्युत परियोजना को लेकर जो विवाद है वो इस रूप में आगे आ सकता है। तो भारत के लिए ये भी एक तरह से चिंता की स्थिति है। भारत और नेपाल के संबंधों में जो सबसे बड़ी मजबूती है वो दोनों देशों की जनता के द्वारा आपस में रोजगार और सामाजिक रूप में जो एक एकीकरण की प्रक्रिया है वो दिखती है। बड़ी संख्या में आप देखें नेपाल के नागरिक भारत में एक तरह से अलग-अलग रोजगारों में काम करते हैं। बहुत बड़ी संख्या में भारतीय सेना में जो एक तरह से गोरखा सैनिक हैं जो नेपाल में अब रिटायर होकर हैं, उनको एक तरह से पेंशन प्राप्त होती है। तो ये सब ऐसी स्थितियां हैं जो भारत और नेपाल के संबंध को एक तरह से अटूट रूप में बनाए रखती हैं। तो वही स्थितियां हैं जिसको लेकर भारत एक तरह से आगे बढ़ेगा और शायद प्रचंड का एक तरह से भारत के साथ में जो थोड़ा सा सॉफ्ट कॉर्नर है वो हमारे लिए मदद कर सकता है। केपी शर्मा ओली को लेकर भी भारत अपने प्रयास बढ़ाएगा, जिससे कि वर्तमान जो स्थितियां हैं उसमें भारत का जो पक्ष है वो एक तरह से नेपाल में मजबूत हो, क्योंकि चीन अपने प्रभाव को अगर बढ़ाता है, खासतौर से अगर हम तराई क्षेत्र की बात करें, नेपाल का जो तराई क्षेत्र है वो भारत में यूपी और बिहार के साथ में बॉर्डर का एरिया है, तो अगर इन क्षेत्रों तक चीन की पहुंच बढ़ती है तो ये भारत के लिए अगर हम देखें तो बड़ी चिंता की स्थिति हो सकती है। इसीलिए प्रचंड के नेतृत्व में जो वर्तमान सरकार है उसके साथ भी संबंधों की मजबूती को लेकर हमारे प्रयास लगातार होने चाहिए। कोशिश ये होनी चाहिए कि आधारभूत ढांचे को लेकर या आर्थिक रूप में नेपाल में जो समस्याएं विद्यमान हैं उनको हल करने के लिए भारत की तरफ से जो सहयोग है वो लगातार बढ़ाया जाए और ये सारी स्थितियां भारत की जो स्थिति है वो भविष्य में नेपाल में मजबूत रखेगी। आज के अपने अगले आलेख को देखते हैं, the volume and variety of contraband seized in India. यहाँ पर हम देखें तो एक रिपोर्ट जारी की गई है और जिसमें प्रमुख रूप से तस्करी के माध्यम से जो भी अवैध अलग-अलग वस्तुएं हैं उनका जो व्यापार हो रहा है उसमें जो एक तरह से भारत में कस्टम विभाग के द्वारा अलग-अलग जो सामान पकड़े गए हैं उनसे अनुमान मिलता है कि कितने अलग-अलग क्षेत्रों में भारत में अवैध रूप में एक तरह से तस्करी की स्थितियां बनती हैं। भारतीय सीमा शुल्क की बात करें यानी इंडियन कस्टम्स, या अगर हम बात करें डायरेक्टरेट ऑफ रेवेन्यू इंटेलिजेंस, इनके द्वारा प्रमुख रूप से अवैध अलग-अलग जो वस्तुएं हैं उनकी तस्करी यहाँ पर पकड़ी गई है। तो हम एक तरह से अलग-अलग जो चार्ट दिए गए उनके माध्यम से देखेंगे कि ये तस्करी किस रूप में है।
इसमें ज़्यादा जो चिंता का विषय है वो एक तरह से पर्यावरणीय और पारिस्थितिकी एक तरह से है। तो आप देखें ये एक तरह से कानूनी रूप में समस्या तो जरूर है, लेकिन यहाँ पर अगर हम देखें जो भी पर्यावरण से संबंधित अलग-अलग अगर हम जीव जंतुओं की बात करें या पेड़ पौधों की बात करें, उनकी जो अवैध तस्करी की जा रही है वो काफ़ी चिंता का विषय है। यहाँ पर अगर हम अलग-अलग चार्ट की बात करें तो सबसे पहला जो चार्ट है वो प्रमुख रूप से ये दिखाता है कि भारत में अगर हम स्वर्ण की बात करते हैं तो स्वर्ण के संदर्भ में जो भी एक तरह से तस्करी है उसमें सबसे बड़ा जो भाग है वो म्यांमार के रास्ते से भारत में आ रहा है, लगभग सैंतीस परसेंट। उसके बाद पश्चिम एशिया के देशों से आता है और उसके बाद अन्य देशों के साथ में। बांग्लादेश से आप देखें सात प्रतिशत, और यहाँ पर अगर हम आंकड़ा देखें तो माना जा रहा है कि लगभग 160 इसके मामले पकड़े गए हैं। 833 किलो से ज़्यादा का अवैध सोना तस्करी में पकड़ा गया है, जो 405 करोड़ से ज़्यादा का मूल्य का है। अगर हम विदेशी मुद्रा की बात करें तो इसके तेरह मामले आए हैं और अगर हम मूल्य की बात करें तो लगभग 1136 लाख रुपए हैं वो एक तरह से पकड़े गए हैं। इसमें सबसे ज़्यादा बड़ा जो मामला है वो डॉलर के साथ में पिछहत्तर प्रतिशत अवैध मुद्रा भारत में डॉलर के रूप में पकड़ी गई है। यूएई की अगर हम दिरहम की बात करें बाईस प्रतिशत और सऊदी रियाल तीन प्रतिशत। सिगरेट की अगर हम अवैध तस्करी की बात करें तो जितने भी सिगरेट एक तरह से जब्त की गई है उनमें पैकेट पर किसी भी तरह से वार्निंग के साइन नहीं है, जैसे सामान्य तौर पर आप देखें सिगरेट के पैकेट पर रखे जाते हैं। तो ये दिखाता है कि अवैध रूप में ये सिगरेट एक तरह से उत्पादन जहां पर हो रहा है वहां से अलग-अलग जगह पर पहुंच रही है। भारत में आप देखें म्यांमार से इस तरह की सैंतालीस प्रतिशत सिगरेट आ रही है, यूएई से बाईस प्रतिशत और अन्य क्षेत्रों से इकतीस प्रतिशत। तो माना जा रहा है कि लगभग 1102 लाख सिगरेट की जो स्टिक है वो एक तरह से पकड़ी गई है और मूल्य आप देखें तो लगभग आपका 9332 लाख से ज्यादा का इसका मूल्य है। यहाँ पर अगर हम नारकोटिक्स की बात करते हैं यानी मादक द्रव्य की, जिनको एक तरह से प्रतिबंधित रखा गया है, तो आप देखें यहाँ पर जो सबसे बड़ा एक तरह से मामला है वो माना जाता है गांजा के संदर्भ में। लेकिन आप देखें यहाँ पर प्रमुख रूप से जो एक तरह से आंकड़ा है वो रिपोर्ट में नहीं दिया गया है, क्योंकि रिपोर्ट में आप देखें अलग-अलग किन भागों से ये आ रहा है, मतलब समुद्री मार्ग से, वायु मार्ग से या भारत में स्थल मार्गों से इसकी तस्करी की जा रही है, वो आंकड़ा स्पष्ट रूप से नहीं था। लेकिन अगर हम गांजे के संदर्भ में देखें तो माना जा रहा है कि लगभग छब्बीस हजार किलो से ज्यादा का जो गांजा है वो पकड़ा गया है और ये एक तरह से माना जाता है कि सबसे बड़ा मादक द्रव्य का अवैध रूप में जो व्यापार है भारत में एक तरह से गांजे का हो रहा है। यहाँ पर उसके अलावा अगर हम अलग-अलग भागों की बात करते हैं, भारत में अलग-अलग जो मादक द्रव्य लाए गए हैं, सबसे बड़े मामले आप देखें हीरोइन के संदर्भ में है। हीरोइन के संदर्भ में आप देखें सबसे ज्यादा इसकी पकड़ की गई है अलग-अलग क्षेत्रों में। वायु मार्ग से चौबीस बार एक तरह से अवैध रूप में हीरोइन को पकड़ा गया है, तीन सौ साठ किलो से ज्यादा। समुद्री मार्ग से आप देखें दो बार पकड़ा गया है, लेकिन ये तीन हजार किलो से ज्यादा का है। मादक द्रव्य में हम देखें कुल मिलाकर गांजा पहले नंबर पर है, उसके बाद हेरोइन और कोकेन की स्थिति एक तरह से बनती है। कुछ और भी मादक द्रव्य जो खतरनाक रसायन भी हैं वो एक तरह से माने गए हैं कि जो भारत में अवैध रूप से लाए जा रहे हैं।
सबसे अंतिम रूप में अगर हम देखें तो पर्यावरणीय जो एक तरह से अपराध की श्रेणी में आते हैं, इसमें सबसे बड़ा जो मामला बनता है वो हाथी दांत की तस्करी के संदर्भ में है। और आप देखें इस तरह के दो मामले पकड़े गए हैं जहां पर 27 किलो से ज्यादा का हाथी का दांत पकड़ा गया है और यह मूल्य देखिए 716 करोड़ से ज्यादा। इसी के साथ साथ दूसरा अगर हम मामला देखें तो ये रेड सैंडर्स के संदर्भ में है। जहां तक रेड सैंडर्स की बात करें तो लाल चंदन भी कहा जाता है। पुष्पा मूवी शायद आप सभी ने देखी होगी, तो रेड सैंडर्स की तस्करी किस रूप में हो रही है उसी को वहां पर प्रमुख रूप से फिल्माया गया है। तो रेड सैंडर्स की अगर हम बात करें तो चीन में एक तरह से इसकी काफी मांग है और यहाँ पर आप देखें इसके जो मामले में चौदह एक तरह से पकड़े गए हैं, जिसमें एक सौ इकसठ मीट्रिक टन से ज्यादा ये पकड़ा गया है और सत्तानवे करोड़ से ज्यादा का मूल्य का। इसी के साथ साथ यहाँ पर देखें एम्बर ग्रिस एक तरह से एक मामले में पकड़ा गया है और ये 22 किलो से ज्यादा का है और मूल्य कितना है 22 करोड़ से ज्यादा। देखिए एम्बरग्रिस की अगर हम बात करें तो प्रमुख रूप से माना जाता है कि जो व्हेल होती है, व्हेल मछली के द्वारा जो उल्टी की जाती है उसमें एक तरह से प्रमुख रूप से ये एम्बरग्रिस एक तरह से मिलता है। और माना जाता है कि अगर हम स्पर्म व्हेल की बात करें तो उनसे प्रमुख रूप से इसे प्राप्त किया जाता है। तो व्हेल के द्वारा जो उल्टी की जाती है यानी उनके डाइजेशन सिस्टम में एक तरह से जो बचा हुआ भाग होता है उसको एक तरह से यहाँ पर एम्बरग्रिस कहा जाता है। और इसका उपयोग अगर हम देखें तो बहुत उच्च श्रेणी के जो परफ्यूम होते हैं उन्हें बनाने में किया जाता है। तो इसका भी भारत में एक मामला पकड़ा गया है। इसी के साथ साथ अगर हम सी हॉर्स की बात करें तो उनको सुखाकर एक तरह से एक मामला पकड़ा गया है और ये इक्यावन किलो से ज्यादा पकड़ा गया है और ये मूल्य भी आप देखें लगभग आपका ये 24 लाख के आसपास का है। इसी के साथ साथ अगर हम ई वेस्ट की बात करें, बायोमेडिकल या म्युनिसिपल वेस्ट है जो गलत तरीके से दूसरे देशों से आयात किया गया है, इसके पांच मामले हैं दो करोड़ से ऊपर। इसी के साथ साथ अगर हम देखें तो कुछ अवैध प्रजातियां हैं जो प्रतिबंधित हैं कि उनका किसी तरह से व्यापार नहीं हो सकता है, उनके मामले भी देखे गए हैं। जैसे अगर हम यहाँ पर बात करें स्टार टॉर्टोइज की, तो ये जो एक तरह से आपका कछुए की प्रजाति है, इसके संदर्भ में आप देखें तो लगभग दो हज़ार दो सौ सैंतालीस इस तरह के कछुए चेन्नई में पकड़े गए थे। इन कछुओं को प्रमुख रूप से अगर हम देखें तो मिट्टी में पाए जाने वाले जो एक तरह से केकड़े होते हैं उनके नाम से एक तरह से अवैध रूप में तस्करी किया जा रहा था। तो इस तरह से आप देखें अलग अलग क्षेत्रों में जो तस्करी की स्थिति है वो लगातार एक तरह से बढ़ी है। लेकिन जो एक तरह से चाहे हम कस्टम विभाग की बात करें या डायरेक्टरेट ऑफ रेवेन्यू इंटेलिजेंस की बात करें, जो सामान पकड़े गए हैं उनकी भी एक तरह से स्थिति बढ़ी है। तो जो भी कानूनी प्रक्रिया है उनके माध्यम से इसको रोकने का प्रयास है। प्रमुख रूप से जो पर्यावरणीय एक तरह से अलग अलग उत्पाद हैं, चाहे हम जीव जंतुओं की बात करें या पेड़ पौधों की बात करें, उनकी अवैध तस्करी को रोकने के लिए सरकार के द्वारा बड़े पैमाने पर प्रयास करने की आवश्यकता है। आज के अगले आलेख को हम देखते हैं ऑन रूहअफ़ज़ा ट्रेडमार्क। रूहअफ़ज़ा के संदर्भ में आप देखें लगभग सभी ने ये शरबत जरूर पिया होगा या इसके बारे में सुना जरूर होगा। अगर हम इस ट्रेडमार्क रूहअफ़ज़ा की बात करें तो ये जो नाम है ये एक तरह से ट्रेडमार्क है। और यहाँ पर अगर हम देखें तो दिल्ली हाईकोर्ट का एक निर्णय आया है और हमदर्द का ये जो रूहअफ़ज़ा है उनके ट्रेडमार्क को उन्होंने स्वीकार किया है, क्योंकि इन्हीं की एक विरोधी दूसरी कंपनी है। अगर हम सदर लेबोरेटरीज की बात करें तो उन्होंने जो रूहअफ़ज़ा है उसी के नाम से मिलता जुलता दिल अफ़ज़ा एक तरह से शुरू किया है।
और आप देखिए रूह और दिल की अगर हम बात करें तो दोनों एक तरह से मिलते जुलते शब्द हैं और इंग्लिश में आप देखें दोनों के लिए एक ही शब्द यानी हर्ट उपयोग किया जाता है। इसी के साथ साथ कोर्ट के द्वारा यह कहा गया है कि अगर हम यहाँ पर रूहअफ़ज़ा का जो ट्रेडमार्क है वो हमदर्द कंपनी को ही दे रहे हैं और दिल अफ़ज़ा का जो एक तरह से ट्रेडमार्क लिया गया है उसको रद्द कर रहे हैं, तो उसके निर्णय का कारण यह है कि ये जो ट्रेडमार्क रूहअफ़ज़ा है ये एक स्ट्रॉन्ग ट्रेडमार्क है, यानी कोई भी अगर एक तरह से रूहअफ़ज़ा को देखता है तो अपने आप को इसके साथ जोड़ सकता है, उसे एसोसिएट कर पाता है। किसी कंपनी के द्वारा दिल अफ़ज़ा नाम से मान लीजिए शरबत बनाया भी जा रहा है तो सबसे पहले हमारे दिमाग में रूहअफ़ज़ा का नाम ही आता है। इस आधार पर दिल्ली हाईकोर्ट का यह कहना है कि ये एक स्ट्रॉन्ग ट्रेडमार्क है, इसीलिए जो रूहअफ़ज़ा का ट्रेडमार्क है वो एक तरह से ज़्यादा वैलिड है अगर हम दिल अफ़ज़ा से तुलना करके देखें। इसी के साथ साथ कोर्ट ने यह भी कहा है कि प्रमुख रूप से जो भी रूहअफ़ज़ा और दिल अफ़ज़ा शब्द को एक तरह से बोला जाता है, यानी बोलने में या जो प्रोनाउंसिएशन है, जो उच्चारण है, उसमें काफ़ी हद तक एक समानता मिलती है। और जैसा मैंने बात करा दिल और रूह की बात करें तो इसका इंग्लिश में एक तरह से जो मतलब है वो सेम है, तो ये भी एक समस्या है। इसी के साथ साथ ये कहा गया है कि किसी भी तरह से ये जो दिल अफ़ज़ा या रूह अफ़ज़ा का दोनों हम तुलना करके देखें तो दोनों की बॉटल का जो स्वरूप है या जो एक तरह से यहाँ पर इसमें ऐड करने के लिए स्टिकर लगाया गया है और साथ साथ आप देखें जो भी इसमें अलग अलग इमेज बनाई गई हैं वो काफ़ी हद तक एक तरह से सिमिलरिटी है, मिलती जुलती हैं। तो जो यहाँ पर एक तरह से कहा गया है कि बोतल का आकार है, डिज़ाइन है, या जहाँ पर एक इसमें घर का निशान बना है, जो रंग यूज़ किए गए, ये सारे एक तरह से दोनों के मिलते जुलते हैं। इस आधार पर कहीं ना कहीं दिल अफ़ज़ा रूह अफ़ज़ा का जो ट्रेडमार्क है उसी को एक तरह से उपयोग करने का प्रयास कर रहा है, केवल नाम का अंतर है। तो इस रूप में जो दिल अफ़ज़ा है उसका मामला कहीं ना कहीं सही नहीं बनता है। यहाँ पर कोर्ट का यह भी कहना है कि ये जो उत्पाद है ये बहुत उच्च मूल्य का नहीं है और इस आधार पर जो सामान्य उपभोक्ता है वो एक तरह से कंफ्यूज हो सकता है और इससे रूह अफ़ज़ा के बाजार को नुकसान पहुंचेगा। तो बहुत उच्च कीमत का उत्पाद होता तो हम दोनों में एक तरह से दोनों को बाजार में रहने की अनुमति दे सकते थे, लेकिन क्योंकि कम मूल्य का है तो इससे रूह अफ़ज़ा का जो मार्केट है वो एक तरह से खराब होगा। क्योंकि वस्तु एक तरह से कम मूल्य की है तो उपभोक्ता एक तरह से खरीदने में नाम में जो अंतर है उसको बहुत ध्यान नहीं देगा। अगर उच्च मूल्य का उसे निवेश करना पड़ता, महंगा सामान होता, तो शायद ये स्थिति ना बनती। तो यहाँ पर ये जो ट्रेडमार्क है इसको लेकर रूह अफ़ज़ा का जो मामला है वो दिल्ली हाईकोर्ट में कहीं ना कहीं सही सिद्ध हो रहा है। तो जब हम ट्रेडमार्क की बात करते हैं तो ध्यान रखें ट्रेडमार्क का जो भाग होता है ये एक तरह से आपका आता है किसमें, इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट में, जिसको हम बोलते हैं बौद्धिक संपदा अधिकार। बौद्धिक का मतलब ये है कि आपके एक तरह से ज्ञान के आधार पर जो भी अलग अलग उत्पाद हैं उनके संदर्भ में जो भी आपने एक तरह से स्थितियां बनाई हैं उसका अधिकार आप ही को मिलता है, क्योंकि आपके बुद्धि के आधार पर, आपके इंटेलेक्ट के आधार पर ये निर्मित है। और इसमें आप देखें तो ट्रेडमार्क भी शामिल है। ट्रेडमार्क के साथ अगर हम बौद्धिक संपदा अधिकारों में देखें तो ज्योग्राफिकल इंडिकेटर आ जाते हैं, भौगोलिक सूचक। इसी के साथ साथ अगर हम देखें तो कॉपीराइट इसमें शामिल हो जाते हैं। साथ साथ अगर हम बात करें तो इंडस्ट्रियल डिजाइन शामिल हो जाते हैं, इंटीग्रेटेड सर्किट शामिल हो जाते हैं। किसी भी तरह का मान लीजिए व्यापार रहस्य है, जैसे पेप्सी कोला का जो फॉर्मूला है वो सब शामिल है। ये सब एक तरह से आपके बौद्धिक संपदा अधिकार या इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट्स में आते हैं।
अगर हम सामान्य तौर पर ट्रेडमार्क की बात करें, जो बौद्धिक संपदा अधिकार का भाग है, इसमें हम देखें तो आकार और नाम ये दो प्रमुख रूप से उपयोग किए जाते हैं। जैसे यहाँ पर बॉटल का जो शेप है या रूहअफ़ज़ा के संदर्भ में भी आप कह सकते हैं। जैसे अगर हम मैकडोनल्ड्स की बात करें, पेप्सी या कोई भी कंपनी का नाम, तो ये ट्रेडमार्क में शामिल होता है। साथ साथ कोई सूचक एक तरह से होना चाहिए। सूचक एक तरह से यहाँ पर कोई सिंबल, जैसे अगर हम यहाँ पर देखें मैकडोनल्ड्स का, या अगर हम बात करते हैं सिंबल के रूप में, तो जैसे अगर हम स्काइप या इंटेल की बात करें, याहू की बात करें, तो ये सूचक एक तरह से होगा क्योंकि एक तरह का सिंबल है। कोई स्लोगन हो सकता है, जैसे अगर हम मैकडोनल्ड की बात करें, I am loving it, तो ये क्या है, एक तरह का स्लोगन है, तो ये भी ट्रेडमार्क में शामिल है। रंग भी हो सकता है, जैसे अगर हम ऑरेंज कंपनी की बात करें तो ऑरेंज कलर, या अगर हम येलो की बात करते हैं तो मैकडोनल्ड के साथ में, या ब्लू की बात करें तो फेसबुक, इंटेल, स्काइपी में, या पर्पल आप देखें याहू, हॉलमार्क और कैडबरी के साथ में, तो रंग भी एक तरह से ट्रेडमार्क में शामिल है। या किसी तरह का कोई लोगो हो सकता है, वो भी एक तरह से यहाँ पर आपका लिया जा सकता है। तो लोगों का मतलब प्रमुख रूप से ये हुआ कि आप किस एक तरह से इमेज को उपयोग करते हैं। जैसे अगर हम लोगों की बात करें, जैसे ऑडी, बीएमडब्ल्यू के जो लोगो हैं वो एक तरह से ट्रेडमार्क के रूप में रजिस्टर्ड है। तो ये अलग-अलग भाग होते हैं जिस रूप में ट्रेडमार्क को एक तरह से उपयोग किया जाता है, और ये किसी भी कंपनी के द्वारा संरक्षित करने के लिए पूर्णतः वह कंपनी अधिकृत होती है। आज के अंतिम आलेख को हम देखते हैं, researchers want beedi rolling declared hazardous process. यहाँ पर एक तरह से बीड़ी बनाने का भारत में जो उद्योग है उसको खतरनाक उद्योग की श्रेणी में डालने के लिए कुछ अनुसंधान करने वाले जो संस्थाएं हैं उन लोगों ने एक तरह से प्रयास किया है। और उनका कहना यह है कि उन्होंने जो अनुसंधान किया है, और ये अनुसंधान अगर हम देखें तो George Institute for Global Health के द्वारा किया गया है, और उन्होंने कर्नाटक, तमिलनाडु, पश्चिम बंगाल और महाराष्ट्र में इसका एक तरह से परीक्षण किया है। और उनके द्वारा यह कहा जा रहा है कि जो भी बीड़ी बनाने के उद्योग में लगे लोग हैं उनको एक तरह से स्वास्थ्य के रूप में काफी खतरा है, और इसीलिए इस उद्योग को प्रमुख रूप से खतरनाक जो उद्योग का दर्जा है उसमें एक तरह से डालना चाहिए। भारत की अगर हम बात करें, लगभग इकहत्तर दशमलव आठ मिलियन लोग हैं जो बीड़ी का एक तरह से प्रयोग करते हैं। यहाँ पर जो अनुसंधान किया गया उसमें स्पष्ट रूप से ये प्रमाण मिले हैं कि सत्तासी प्रतिशत जो भी बीड़ी कर्मी हैं उनको एक तरह से पीठ में, कंधे में, गले में या किसी भी तरह के जो शरीर के जॉइंट्स हैं, स्पॉन्डिलाइटिस की स्थिति, या अगर हम बात करें तो थकावट और पूरे शरीर में जो दर्द है उस तरह की समस्याएं हमेशा देखी गई हैं। तो ये कहीं ना कहीं इस उद्योग में काम करने का ही परिणाम है। यहाँ पर अध्ययन में ये भी सामने आया है कि जो भी एक तरह से बीड़ी में काम करने वाले कर्मी हैं उनको मस्कुलोस्केलेटल, यानी अगर हम बात करते हैं हड्डियों की, या अगर हम मांसपेशियों की बात करें, लिगामेंट की बात करें, टेंडन की बात करें, जो एक तरह से आपके शरीर के चलने, आपके शरीर का भार एक तरह से शरीर वहन कर पाए, उन सब में एक तरह से जो समस्याएं आ सकती हैं उसकी स्थिति को दिखाता है, और इसमें समस्याएं इन कर्मियों में देखी गई हैं। इसी के साथ साथ अगर हम गैस्ट्रो इंटेस्टाइनल बीमारी की बात करें तो वो भी एक तरह से इनमें पाई गई हैं। साथ साथ अगर हम त्वचा और हृदय की बीमारी की बात करें या विभिन्न प्रकार की जो आंख से संबंधित बीमारियां हैं वो भी इनमें देखी गई हैं।
अगर हम महिलाओं की बात करें जो बीड़ी बनाने के काम में लगी हैं, उनमें अगर हम देखें मिसकैरेज और एबॉर्शन की जो स्थिति है वो ज़्यादा है। साथ साथ अगर हम यहाँ पर उनकी प्रजनन स्थिति की बात करें तो उसमें भी गिरावट है। इसी के साथ साथ अगर हम इन महिलाओं की बात करें तो यूट्रेन यानी गर्भाशय के संदर्भ में जो अलग अलग समस्याएं हैं उसका भी ये सामना कर रही हैं। अगर हम यहाँ पर नवजात बच्चों की बात करें तो जो माताएं बीड़ी बनाने के काम में काम करती हैं, माना जाता है कि उनके बच्चों में जो वजन है वो कम हो सकता है जन्म के समय, इसके लगभग चांस एक दशमलव नौ गुना ज़्यादा होते हैं। इसी के साथ साथ गर्भावस्था में अगर हम देखें तो बच्चों का जो वजन है वो सामान्य स्थिति से एक दशमलव सात गुना एक तरह से कम हो सकता है। तो ये कहीं ना कहीं बीड़ी उद्योग में काम करने का प्रभाव है। सामान्य तौर पर महिलाएं जो बीड़ी उद्योग में काम कर रही हैं उनके बच्चे भी उन्हीं के साथ रहते हैं और इसका प्रभाव उन पर भी पड़ता है। और यहाँ पर सत्तासी प्रतिशत ऐसे बच्चों में देखा गया है कि सरदर्द के मामले हैं। साथ साथ हमेशा शरीर में दर्द बना रहता है, या साथ साथ अगर हम देखें तो श्वसन की समस्या है, या कफ, टीबी, अस्थमा और एक तरह से चक्कर आने जैसी जो स्थितियां वो लगातार बनी रहती हैं। तो यहाँ पर अनुसंधान से बिल्कुल स्पष्ट हो रहा है कि जो भी इनको आमदनी मिल रही है और सामान्य तौर पर एक हज़ार बीड़ी बनाने पर लगभग दो डॉलर मिलते हैं, यानी अगर हम सत्तर से पचहत्तर रुपए का डॉलर मान लें तो लगभग यहाँ पर हम देखें तो मामला ये बनता है कि आप एक हज़ार बीड़ी अगर बनाते हैं तो दो डॉलर का मतलब हुआ कि डेढ़ सौ से लेकर एक सौ साठ रुपए आपको मिलते हैं। तो बहुत ज़्यादा यहाँ पर रोजगार में आय की स्थितियाँ नहीं है। इसीलिए रिपोर्ट में यह कहा गया है कि अनुसंधान से यह सिद्ध हो रहा है कि बीड़ी उद्योग में काम करने वाले लोग स्वास्थ्य समस्याओं से ग्रसित हैं और ज़्यादा उनको आर्थिक लाभ होता नहीं है, तो इनको अन्य प्रकार के जो रोजगार हैं वहाँ पर काम देने के लिए एक तरह से आगे बढ़ाया जाए। साथ साथ जो भी यहाँ पर काम करने वाले पुरुष और महिलाएं हैं उनकी नेशनल हेल्थ मिशन और आयुष्मान भारत जो स्कीम है उसमें जांच कराई जाए और कोशिश ये की जाए कि चाहे अगर हम बात करें राष्ट्रीय स्तर पर या राज्य के स्तर पर एक कानून लाया जाए और उसके माध्यम से बीड़ी उद्योग को खतरनाक उद्योग का दर्जा दिया जाए, जिससे कि इसमें काम करने वाली की जो स्थितियां हैं उसको कानूनी रूप से रोका जा सके। आज की चर्चा के आधार पर हम मुख्य परीक्षा के अभ्यास प्रश्नों को देखते हैं। सबसे पहला प्रश्न, नेपाल में कम्युनिस्ट गठबंधन की सत्ता में वापसी का स्वरूप अस्थायी है और भारतीय हितों को भी हानि पहुंचाएगा, चर्चा करें। तो दोनों जो भाग हैं वो हमें एक तरह से यहाँ पर उत्तर में बताने हैं। पंद्रह अंकों का प्रश्न है, ढाई सौ शब्दों की सीमा के अंदर आपको इसका उत्तर लिखना है। उत्तर संरचना देखते हैं। भूमिका, वर्तमान गठबंधन की चर्चा करें। मुख्य भाग में आपको बताना है गठबंधन के अस्थायी स्वरूप की चर्चा करें। नया गठबंधन चीन के ज्यादा करीब है क्योंकि कम्युनिस्ट यहाँ पर दोनों पार्टियां सत्ता में हैं, और भारतीय हितों पर प्रभाव, खासतौर से आप केपी शर्मा ओली के समय भारत नेपाल के संबंधों में जो गिरावट आई थी उसको बता सकते हैं। निष्कर्ष में आप बताएंगे भारतीय संबंधों का आधार नेपाल के साथ आर्थिक और सामाजिक रूप में मजबूती से जुड़ा है। वर्तमान आर्थिक समस्या में भारत का नेपाल को सहयोग चीन की तुलना में भारत के लिए आप देखें एक निर्णायक बढ़त दिलाने में हमें मदद करेगा। दूसरा प्रश्न हम देखते हैं, बौद्धिक संपदा अधिकारों से आप क्या समझते हैं, ट्रेडमार्क के विभिन्न रूपों को बताते हुए इनके संरक्षण के लिए प्रमुख आधार को भी समझाएं। प्रश्न पंद्रह अंकों का है और ढाई सौ शब्दों के अंदर आपको इसका उत्तर लिखना है। उत्तर संरचना देखते हैं। भूमिका, बौद्धिक संपदा अधिकारों को परिभाषित करें, यानी अलग-अलग बौद्धिक संपदा के जो भाग हैं वो आप यहाँ पर बता सकते हैं। मुख्य भाग में आप कोशिश करें कि बौद्धिक संपदा अधिकार के जो अलग-अलग भाग हैं उनको विस्तृत रूप में बताएं। आगे चलकर ट्रेडमार्क को आपको बौद्धिक संपदा अधिकारों में प्रमुख रूप से बताना है, क्योंकि ये आपके प्रश्न का आधार है। और ट्रेडमार्क किस रूप में हो सकता है, जैसे आकार के रूप में या कोई रंग के रूप में या स्लोगन के रूप में, लोगों के रूप में, वो आप बताएं। और यहाँ पर आप चाहें तो रूहअफ़ज़ा और दिल अफ़ज़ा का जो निर्णय है वो बता सकते हैं, किस आधार पर रूहअफ़ज़ा को दिल अफ़ज़ा की तुलना में ट्रेडमार्क में एक तरह से वरीयता दी गई है और दिल्ली हाईकोर्ट ने रूहअफ़ज़ा के पक्ष में एक तरह से निर्णय दिया है। वो आधार आप बताएंगे जिसमें प्रमुख रूप से आप देखें कि कोई भी एक तरह से आपका ट्रेडमार्क है कितना स्ट्रांग है, लोग कितना उससे अपने आप को जोड़ पाते हैं, वो तथ्य आपको एक तरह से यहाँ पर बताना है। और अन्य जो हमने भाग एक तरह से बताए थे वो भी आपको चर्चा करनी है, जिसके आधार पर दिल्ली हाईकोर्ट ने रूहअफ़ज़ा के पक्ष में एक तरह से निर्णय दिया है। निष्कर्ष में आप बताएंगे बौद्धिक संपदा अधिकारों का बेहतर संरक्षण भारत में नवाचार को बढ़ावा देकर मेक इन इंडिया और स्टार्टअप इंडिया जैसी पहल को मजबूती प्रदान करेगा। तो आप ध्यान रखें, बौद्धिक संपदा अधिकारों का संरक्षण का मतलब यह है कि आपने कुछ नया एक तरह से विचार है उसको अगर किसी भी तरह से आधिकारिक रूप में आगे बढ़ाया है, उससे व्यापारिक स्थितियां बन सकती हैं उत्पादन की, तो वो देश की अर्थव्यवस्था में मेक इन इंडिया और स्टार्टअप इंडिया जैसी जो पहल है उसको मजबूती देगा। तो इसीलिए बौद्धिक संपदा अधिकारों की मजबूती भारत में अति आवश्यक है। यह हमारा 27 दिसंबर 2022 का समाचार विश्लेषण है। आने वाले दिनों में अन्य दिनों के समाचार विश्लेषण हम आपको इसी तरह से उपलब्ध कराते रहेंगे। BYJU'S exam prep IAS Hindi को आप बहुत अधिक पसंद कर रहे हैं, अधिक से अधिक संख्या में लाइक करें, शेयर करें और अभी तक अगर आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो हमारे यूट्यूब चैनल को आज ही सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।